अस्सलाम दोस्तों, मैं आप सबको अपने चैनल पे welcome कहता हूं। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप Google Ads का अकाउंट किस तरह बना सकते हो। आप अपनी मोबाइल में अगर Google Ads का अकाउंट बनाना चाहते हो तो इस वीडियो को आप एंड तक देखो। इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा कि किस तरह आप Google Ads का अकाउंट बना सकते हो, वो भी आप अपनी मोबाइल में। अगर आप किसी भी चीज़ की कैंपेन रन करना चाहते हो, किसी भी चीज़ को प्रमोट करना चाहते हो Google Ads के ज़रिए, तो उसके लिए आपको Google Ads के अकाउंट की ज़रूरत पड़ेगी। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा कि वो अकाउंट आप किस तरह बना सकते हो। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले ये जान लेते हैं कि Google Ads क्या है और कैसे काम करता है। असल में Google Ads एक ऑनलाइन एडवर्टाइजिंग प्लेटफॉर्म है जिसके ज़रिए आप अपनी सर्विस या फिर प्रोडक्ट की एडवर्टाइजिंग कर सकते हो, उसको प्रमोट कर सकते हो। इन रिटर्न आपको क्या मिलेगा? ऑडियंस मिलेगी। अगर आप किसी भी चीज़ की प्रमोशन करना चाहते हो, आपकी वेबसाइट हो, यूट्यूब चैनल हो या फिर ऐप हो, किसी भी चीज़ की आप एडवर्टाइजिंग कर सकते हो Google Ads के ज़रिए। तो इसके लिए आपको अकाउंट की नीड पड़ेगी। तो अभी मैं आपको समझाता हूँ कि वो अकाउंट आप किस तरह बना सकते हो। तो इसके लिए आपको सबसे पहले जाना होगा किसी भी ब्राउज़र में। मैं क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ। जैसे आप ब्राउज़र ओपन करेंगे फिर आपने अपना अकाउंट साइन इन कर देना है। आप अगर आपका अकाउंट ऑलरेडी साइन इन है तो आपको जस्ट यहाँ पे सर्च करना है ads dot google dot com. जैसे आप ये सर्च करेंगे ads dot google dot com, उसके बाद थोड़ी सी लोडिंग होगी, उसके बाद ये स्क्रीन आपके सामने आ जाएगी। अगर आपके सामने ऐसी स्क्रीन नहीं आ रही तो थ्री डॉट्स को क्लिक करके आपने जो है डेस्कटॉप मोड को ऑन कर देना है। ये आप देख सकते हो डेस्कटॉप मोड ऑन है। तो उसके बाद आप ये जो स्टार्ट now वाला ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि विदाउट कैंपेन आप किस तरह अकाउंट ये क्रिएट कर सकते हो। तो उसके बाद थोड़ी सी लोडिंग होगी, तो उसके बाद आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी। कभी-कभी ये स्क्रीन आती है या फिर कभी-कभी इससे पहले एक और स्क्रीन आती है जहाँ पर लिखा होता है कि क्रिएट अ न्यू कैंपेन और नीचे ऑप्शन होता है स्किप कैंपेन। वो स्किप कैंपेन को आपने क्लिक कर देना है। जैसे आप उसको क्लिक करेंगे उसके बाद यही सेम स्क्रीन आपके सामने आ जाएगी। फिर उसके बाद कंफर्म your account setting वाला ऑप्शन आ गया है, ये ऑटोमेटिक फिल हो जाता है। आपकी लोकेशन ट्रेस करके आप देख सकते हो कंट्री भी इसने सिलेक्ट कर लिया है, टाइम वगैरह, करेंसी सब कुछ इसने सिलेक्ट कर लिया है खुद ही। उसके बाद आपके सामने नीचे दो ऑप्शन है, अगर आप कोई भी इनमें एग्री करना चाहो तो येस करोगे, अगर एग्री ना करना चाहो तो नो करोगे। जैसे ही मैं पहले वाला ऑप्शन है इसको नो कर देता हूँ और जो सेकंड नंबर ऑप्शन है उसको येस कर देता हूँ। उसके बाद जैसे ही सबमिट को क्लिक करूँगा तो सबमिट को क्लिक करने के बाद थोड़ी सी लोडिंग होगी। उसके बाद आप ये देख सकते हो ये आ गया है you are all set, you can create your first campaign on next page, continue to your account को जैसे ही मैं क्लिक करूँगा, इसको क्लिक करने के बाद आप ये देख सकते हो Google Ads पे अकाउंट मेरा बन गया है, अकाउंट क्रिएट हो गया है। अब मैं यहाँ पर कोई भी कैंपेन अगर रन करना चाहूँ, कोई भी कैंपेन में क्रिएट करना चाहूँ न्यू कैंपेन, तो वो मैं यहाँ पर बना सकता हूँ कैंपेन। तो इसी तरह आप जो हैं Google Ads का अकाउंट बना सकते हो। तो कैसे लगी आपको आज की वीडियो? अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करो और दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर करो। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे चैनल पे पहली बार आए हो, तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ वाले बेल आइकन को भी दबा दो ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। Thanks for watching.